नमस्कार, आप Bihar InShots देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ काव्या। BPSC शिक्षक भर्ती फेज दो के niyukti patra का भी डेट अब आ चुका है, लेकिन वहीं आपको बता दें कि BPSC ने पिछले दिनों अपना परीक्षा का कैलेंडर जारी किया, जिसमें ये भी लिखा गया था कि BPSC शिक्षक भर्ती टीआरई 3.0 भी अगस्त के महीने में लिया जाएगा, जिसके बाद शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए एक और मौका आया। अब आपको बता दें कि इसकी तैयारी भी शुरू हो चुकी है। जी हाँ, आपको बता दें कि पहले चरण में जो बीस हजार पद रिक्त रह गए थे उन्हें भी शामिल किया जाएगा। इसमें BPSC TRE 3.0 में इसे शामिल किया जाएगा, जहां एक तरफ दूसरे चरण के शिक्षक भर्ती का niyukti patra 13 जनवरी को पटना के गांधी मैदान में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बांटेंगे, तो वहीं अब आयोग के द्वारा BPSC शिक्षक भर्ती 3.0 की भी तैयारी शुरू हो चुकी है। दरअसल आपको बता दें कि दूसरे चरण की चयनित शिक्षकों की काउंसलिंग चल रही है। वहीं आपको बता दें कि तीसरे चरण में शिक्षक नियुक्ति को लेकर भी तैयारी शुरू कर दी गई है। इसके तहत जिलों से रिक्त पदों की जानकारी प्राप्त की जा रही है। वहीं मध्य विद्यालय के लिए शारीरिक शिक्षकों के पदों को नियमित बनाने पर भी विचार विमर्श किया जा रहा है, यानी कि जो पीटी टीचर हैं स्कूल में उनको भी नियमित करने के लिए जो है इस पे बातें चल रही हैं। तो पीटी टीचर के लिए कहीं ना कहीं ये अच्छी खबर है। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के निर्देश पर विभाग के पदाधिकारियों ने इस संबंध में कार्रवाई शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार मध्य विद्यालय में भी नियमित शारीरिक शिक्षकों को नियुक्त करने का प्रस्ताव तैयार किया जाएगा। इसके बाद इस प्रस्ताव पर कैबिनेट की स्वीकृति ली जाएगी। कैबिनेट की स्वीकृति मिलने के बाद इन पदों पर नियमित नियुक्ति का रास्ता जो है वो भी साफ हो जाएगा। वर्तमान में शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुच्छेद की सेवा मध्य विद्यालय में ली जा रही है। इनको नियमित वेतन जो है वो आठ हजार रुपये दिए जाते हैं। इनके आठ हजार से अधिक पद जो हैं वो हैं और इसको लेकर जो है अब पूरे तरीके से जिलों से रिक्त पदों की जानकारी ली जा रही है और तीसरे चरण में शिक्षक भर्ती के लिए तैयारी शुरू भी कर दी गई है। पहले चरण में खाली रहे बीस हजार पद इसमें जुड़ेंगे। शारीरिक शिक्षकों के पद को नियमित करने पर भी विचार चल रहा है। हालांकि शारीरिक शिक्षक के पद को नियमित करने के लिए पहले कैबिनेट की मंजूरी लेनी होगी, जिसके बाद जो भी पीटी टीचर हैं, शारीरिक शिक्षक हैं, उनका जो है नियुक्ति का प्रावधान किया जाएगा। विभागीय पदाधिकारी बताते हैं कि पहले चरण में चयनित करीब बीस हजार शिक्षकों ने योगदान नहीं किया। इन पदों को भी तीसरे चरण में शिक्षक नियुक्ति में शामिल किया जाएगा। साथ ही साथ विशेष शिक्षकों के सात हजार दो सौ से अधिक पदों पर भी नियुक्ति की तैयारी चल रही है। इसी माह में पात्रता परीक्षा जो है वो संभव है, बताया जा रहा है, यानी कि विशेष शिक्षक जो हैं उनके लिए। लेकिन अब बात करेंगे शारीरिक शिक्षक की और BPSC TRE 3.O की, जिसकी तैयारी अब शुरू हो गई है। वहीं शारीरिक शिक्षक को लेकर भी शिक्षा विभाग जो है वो कैबिनेट की मंजूरी के लिए प्रस्ताव करेगा और कैबिनेट से मंजूरी मिलने के बाद इन्हें भी नियुक्त कर लिया जाएगा, नियमित बना दिया जाएगा। तो फिलहाल के लिए खबर में इतना ही। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।